नमस्कार दोस्तों, direct Vedic remedies चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मनुष्य के जीवन में आ रही कई परेशानियों के लिए ज्योतिष और वास्तुशास्त्र में अनेक सरल और सटीक उपाय बताए गए हैं। इन उपायों से व्यक्ति अपने जीवन की धन संबंधी, भाग्य संबंधी, बीमारी संबंधी, सफलता संबंधी जैसी अनेक समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। पौधे मनुष्य के जीवन में अहम भूमिका निभाते हैं, फिर चाहे बात बागवानी की हो या किसी तरह के ज्योतिष या वास्तु के उपाय की। इस वीडियो में बात करेंगे एक खास हरे रंग के पौधे के बारे में, जिससे आपके घर में धन, वैभव और सुख समृद्धि का आगमन हो सकता है। हरे रंग का बेहद आकर्षक दिखने वाला ये पौधा वास्तुशास्त्र में विशेष महत्व रखता है। इस पौधे को आम भाषा में morpankhi कहा जाता है। morpankhi न सिर्फ घर की सुंदरता को बढ़ाता है, बल्कि मनुष्य के जीवन में आ रही अनेक समस्याओं से भी छुटकारा दिला सकता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार यदि आप अपने घर में morpankhi का पौधा लगाते हैं तो इससे आपका घर सकारात्मक ऊर्जा से भरा रहता है। वास्तुशास्त्र में बताया गया है कि यदि जोड़े से morpankhi का पौधा लगाया जाए तो उस घर में मौजूद सभी सदस्यों की बुद्धि में तीव्र विकास हो सकता है। morpankhi का पौधा परिजनों में एकाग्रता विकसित करता है। इसके अलावा इस पौधे को लगाने से बच्चों का दिमाग भी तेज होता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार यदि कोई व्यक्ति आर्थिक तंगी से गुजर रहा है तो उसे अपने घर की उत्तर दिशा में morpankhi का पौधा लगाना चाहिए। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है और आपके घर में धन आगमन के रास्ते खुलते हैं, जिससे आपकी आर्थिक तंगी दूर हो सकती है। वास्तुशास्त्र के अनुसार यदि आपने किसी से कर्जा लिया हुआ है या फिर आपके द्वारा लिया गया लोन खत्म नहीं हो रहा है तो ऐसे में आप घर में morpankhi का पौधा लगाएं। इस उपाय से आपके ऊपर चढ़ा हुआ कर्जा उतर जाएगा और आपके दिमाग में बना तनाव भी धीरे-धीरे खत्म हो जाएगा। ऐसी ही अच्छी जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।